सर्दियाँ अब बिल्कुल जाने की कगार पे खड़ी हैं और ये सबसे बुरी बात लगती है मेरे को, क्योंकि गर्मी का मौसम जब आता है तो ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो हम खाने को सोच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि इतनी गर्मी होती है कि आप कुछ कुछ ठंडा खाना चाहते हैं या फ्रूट्स या सैलड। तो उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हम जो मिस करते हैं गर्मियों में वह है पराठे। तो आज मैं आपके साथ दो पराठों की रेसिपी शेयर करूँगी। अभी पीछे मैंने एक और रेसिपी डाली थी पराठे की। आज मैं बनाने वाली हूँ मेरा फेवरेट चीज़ पराठा और ड्राई फ्रूट पराठा। ये मैंने काजू और बादाम का मिक्सचर बनाया है। इसमें आप और भी चीज़ें डाल सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। तो यहाँ मेरे पास ग्रेटेड चीज़ है, कोई भी अपने पसंद का चीज़ आप ले सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स जैसे मैंने बताया, काजू और बादाम का पेस्ट। पराठा बनाने के लिए हमने आटा गूंद के रखा है। आटा हमारा बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए और बहुत सॉफ्ट भी नहीं। पराठे हम बनाएँगे देसी घी में। आप अपनी पसंद के किसी भी घी, तेल, ऑयल में बना सकते हैं। सरसों के तेल को मत बनाइए क्योंकि उससे स्वाद अच्छा नहीं आता है। और पराठे को गूंदने में हमारे इस्तेमाल करेंगे सूखा आटा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस पराठे। इसको मैं सर्व करूँगी अचार, दही और खीर के साथ। तो एक कंप्लीट मील रेडी हो जाएगी। आटे की मैंने लोई निकाल के उसके छोटे छोटे बॉल्स बना दिए हैं। अब उनको हम सूखे आटे में थोड़ा सा इसको डाल देंगे और बेलने के लिए हम इसको पहले हल्के हाथ से इसको ऐसे करके प्रेस हम थोड़ा सा इसको बढ़ाएँगे और फिर बेलन के साथ इसको हम बेल के तैयार करेंगे। पहले हम चीज़ पराठे की तैयारी करते हैं। तो हमने रोटी को तैयार कर दिया है। अब उसमें जितना हमको चीज़ डालना है उतना हम डालकर इसको बंद करके फिर फाइनल बेलेंगे। तो चीज़ पराठा हमारा बेल गया है और यहाँ हमने हमारा तवा भी चढ़ा के रख दिया है। पराठे को हमने गैस के ऊपर अब चढ़ा दिया है। मीडियम और लो के बीच में हमने फ्लेम को रखा है, नहीं तो वो ऊपर ऊपर से आपकी जो पराठे की परत है वो पक जाती है पर अंदर से वो कच्ची रह जाती है। तो बस अब इसको हम दोनों साइड में पलट कर पकाएंगे। इस दौरान मैं बाकी के पराठे भी तैयार कर देती हूँ। घी अच्छे से पूरी साइड ऑफ पराठे में हमें लगानी है।
फ्लेम मैंने अभी लो ही रखी है, बिल्कुल अभी मैंने हाई नहीं करी है। दोनों साइड अच्छे से हमें तेल लगाकर या घी जो भी हम इस्तेमाल करेंगे उसको लगाकर हमको पकाना है। अब जब तक हमारा पनीर चीज़ पराठा तैयार हो रहा है, सॉरी, मैं अपने ड्राई फ्रूट पराठे की तैयारी शुरू करती हूँ। तो रोटी हमने बेल दी है और अब इसके बीच में हम हमारा ड्राई फ्रूट्स रखेंगे, उसका जो पाउडर हमने बनाया है, और इसी को बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हमने चीज़ पराठा बनाया उसी तरीके से हम इसको भी बंद करके रेडी करते हैं। तो हमारा चीज़ पराठा देखिए कितना अच्छा बन रहा है। हल्का हल्का सा आप देख सकते हैं चीज़ निकल गया है, पर घबराइए नहीं, पराठा आपका बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो my dear foodies, तैयार है हमारे बहुत ही गर्मा गर्म और स्वादिष्ट पराठे, और उसके साथ जाएगा हमारा दही, खीर और मिक्स्ड अचार। इसको खाने में इतना स्वाद आ रहा है जितना मुझे बनाने में आया था। ये है हमारा चीज़ पराठा, हमारे ड्राई फ्रूट्स पराठे। आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं। चीनी के पराठे बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। तो अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे इसे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और Meenu k को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो से, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.